नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है अदित और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने व्लोग चैनल के एक बहुत नए कमाल फ्रेस वीडियो में है थम्डेल और टाइटल से आपको यह तो पता चली गया हुए कि आज मैं कहां जा रहा हूँ बट फिर भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ दोस्तो जैसा कि आपने मेरे पिसले व्लोग वीडियो में देखा हुए कि मैंने सीवियोसी क्लास 10 का एक्जैमिनेशन दिया था और उसमें मैं पास हो गया और अभी मैंने एडिमिशन ले लिया क्लास 11 में यानि इंटर्मिडियेट पार्ट 1 में च्लास 11 की पढ़ाई स्टार्ट हो चुकी है और उसी की पढ़ाई के लिए मैंने कुछ कोचिंग स्वें की हैं और आज उस कोचिंग का मेरा पाला दीन है दोस्तो मैंने दू कोचिंग स्वेंग के हैं जिसमें से पहला है फज्च का और ढूसरा है chemistry का अभी बज रहे हैं सुभागे साले साथ और मैं अभी जा रहा हूं कि मेस्ट्री क्लासेश के लिए तो चलिए चलते हैं कोचिंग और देखते हैं कैसा होता है फस्ट बिल का experience तो दोस्तों मैं अभी निकल चब आँ घर से और जा रहा हूं उसी कोचिंग सेंटर की तरफ तो चलिए आंगे देखते हैं तो दोस्तों यह है वो स्कूल जिसमें मैं पढ़ा था और इसका नाम है modern public school जैसा आप देखी रहे होएंगे यह main building है और इसके बागी के branches थोड़ी दूर है चलिए चलते हैं कोचिंग की तरफ जोस्तों मैं अभी हूँ कोचिंग के अंदर मैं आपको बाहर का सीन इसले नहीं दिखा पाया क्योंकि जब मैं कोचिंग के पास पहुचा तो अचानक से बारी सुरू हो गई इसलिए मैं भाग के कोचिंग में चलाया विलहाल क्लासे स्टार्ट हो चुकी है मैं आपको कोचिंग खत्म होने के बाद मिलता हूँ तो क्लासे स्ट मुझ चुकी है और मैं आचुका हूँ कोचिंग से बाहर पहला दिन के एक्सपिरियेंस काफी अच्छा था मुझे वो सारी चीजे समझ आई जो सेर ने पढ़ाया विलहाल जल्दी से चलते हैं अपने घर की तरफ क्योंकि मौसम क्लावडी क्लावडी है और कभी भी बारिस हो सकती है पता नहीं यहां पर किस बात के पुलिस आई हुई है दोस्तो मैं पहुंच चुका हूँ अपने घर और जैसा मैंने आपको बोला था काफी तेज बारिस हो रही है बाहर अभी बात करते हैं कोचिंग के बारे में तो सर काफी अच्छे थें काफी प्रेंडली थे सर और मुझे वो सारी चीजे समझ आई जो सर ने बढ़ाया इसलिए मैं बढ़ाई अभी वहीं पर कंटिन्यू करने वाला हूं तो दोस्तो करते हैं इस ब्लॉग वीडियो को इहें पर समापत उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को फ्रेस कर दीजे मैं मिलता हूँ जल्दी किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद